हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Support में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बेसिकली बात करेंगे ट्राइडेंट लिमिटेड के शेयर के बारे में। दोस्तों पिछले कुछ दिनों में आपने देखा कि इस शेयर ने गजब के कुछ रिटर्न बनाए और वो रिटर्न बनाने के बाद अब आप देख रहे हैं कि ओवरऑल मार्केट जिस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, मतलब ओवरऑल मार्केट में अगर बात करें तो एक ठीक ठाक सी आपको कमजोरी ही देखने को मिल रही है। उसका शिकार आपको ज़्यादातर स्टॉक होते हुए नजर आ रहे हैं। ट्राइडेंट की भी जो तेजी हुई थी उस पर थोड़ा बहुत ब्रेक लगता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ऐसी खबर की, एक ऐसी रिपोर्ट की जिसके हिसाब से अगर आप बात माने तो ट्राइडेंट क्या भारत के और भी कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकते हैं, लेकिन ट्राइडेंट बहुत ही शानदार प्रदर्शन करके उसमें दिखा सकता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बस एक बार बोलना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए अभी ही इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सबसे पहले आप देख रहे हैं ट्राइडेंट लिमिटेड का फ्रंट पेज। आप यहाँ पर देखिए सैंतीस रुपये पिचानवे पैसे पर आपको इसकी क्लोजिंग देखने को मिली और पॉइंट एट जीरो परसेंटेज की बढ़त आपको नजर आई। दोस्तों अगर बात करी जाए ट्राइडेंट में जिस तरीके से आपको कारोबार पिछले कुछ दिनों में देखने को मिला है उसके कुछ बेहतरीन रिटर्न्स आपको देखने को मिले हैं। मैं आपको एक बार दिखा देता हूं, उसके बाद में हम बाकी की चीज़ें भी डिस्कस कर ही लेंगे। आप यहाँ पर देखिए रिटर्न प्रोफाइल आपके सामने आ गई है। पिछले सिर्फ दो साल की बात कर रहा हूँ, साढ़े पाँच सौ परसेंट के आसपास के रिटर्न है। साढ़े पाँच सौ परसेंट के रिटर्न अगर आप सोचें, कैलकुलेट करें तो आपको पता लगेगा कितने होते हैं। एक साल में लगभग चार सौ परसेंट के रिटर्न है। सिर्फ एक साल में पाँच से छः गुने के आसपास आपका पैसा ये बनाकर दिखा चुका है। छः महीने में एक सौ पचहत्तर परसेंट के, तीन महीने में बानवे परसेंट के, एक महीने में इकतालीस बयालीस परसेंट के रिटर्न आपको नजर आए हैं। लेकिन पिछले एक हफ्ते पहले जिसने खरीदारी करी होगी उसे लगभग साढ़े छः परसेंट का नुकसान अभी भी उसके पोर्टफोलियो में देखने को मिल ही रहा होगा। लेकिन सिर्फ एक हफ्ते के अगर खराब रिटर्न आपको देखने को मिल रहे हैं तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि शेयर में कोई दिक्कत है। शेयर इतना ज़्यादा चल चुका था बीते कुछ दिनों में, आप देखेंगे सिर्फ एक महीने में आप देखिए ये सिर्फ आपको जो इकतालीस परसेंट के रिटर्न देखने को मिल रहे हैं, ये जब देखने को मिल रहे हैं जब इसमें गिरावट भी हो गई है। लेकिन अगर बात करी जाए तो आप यहाँ पर देखिए लगभग सिर्फ एक महीने के जो टाइम स्पेन में आपको देखने को मिल रहा है, सिर्फ बीस दिन के अंदर अंदर वहां पर लगभग साठ परसेंट के रिटर्न बना दिए थे स्टॉक ने। जब सिर्फ आप सोच रहे हैं साठ परसेंट के रिटर्न बन गए थे तो थोड़ा बहुत कूल ऑफ भी हो सकता है और स्टॉक बेशकली आपको आरएसआई इसका नब्बे के आसपास ही देखने को मिल रहा था, जिसके चलते आरएसआई तो मेंटेन किया ही जाएगा। और जब ओवरऑल मार्केट में कमजोरी हो तो इससे अच्छा मौका क्या ही हो सकता है किसी भी स्टॉक की करेक्शन या फिर कंसोलिडेशन में आने के लिए।
लेकिन दोस्तों ये सब हो गई छोटी मोटी बातें। अब मैं आपको बताता हूँ न्यूज़ क्या है। आप यहाँ पर देखिए, एक रिपोर्ट छपी है, यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि जो कोविड नाइन्टीन आया था उसके बाद आपको जो हैवी डिमांड देखने को मिली है टेक्सटाइल सेक्टर में, स्पेशली चाइना प्लस ने। आप यहाँ पर देखिए एक न्यूज़ है आपके सामने, अगर आप पढ़ें तो आपको और ज़्यादा चीज़ें क्लियर होंगी। यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है providing a golden opportunity for Indian textile to stage a turn around and regain a leadership position as a top exporter economy. यहाँ पर बात करी गई है टेक्सटाइल सेक्टर के लिए कि ये बहुत ज़्यादा अच्छा मौका है इंडिया के लिए यहाँ पर अपनी लीडरशिप की पोजीशन को फिर से हासिल करने के लिए। अभी तक चाइना बहुत ज़्यादा टेक्सटाइल सेक्टर में एक्सपोर्ट कर रहा था, लेकिन अब इंडिया की एक्सपोर्टेशन बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। और यहाँ पर यह भी लिखा हुआ है we believe India's textile industry should target eight to nine percent C A G R during two thousand nineteen to twenty six. लगभग 2019 से 2026 तक की बात करी गई है, 9 से 10 परसेंट के सी जी आर के हिसाब से इंडियन की टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो आगे बढ़ती हुई देखने को आपको मिल सकती है। तो ये बात कही गई है इस रिपोर्ट में। रिपोर्ट और भी है, मैं आपको दिखाता हूँ। आप यहाँ पर देखिए, रिपोर्ट का अगला हिस्सा आपके सामने आ चुका है। यहाँ भी इन्हीं तरीके की कुछ बातें करी गई हैं। China plus one sentiment globally, India's textile export is expect to grow by 81% to 65 billion dollar by 2026। 2026 तक लगभग पैंसठ बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री हो जाएगी। आपको यहाँ यही देखने को मिल रहा है। प्री कोविड लेवल की बात करी जाए तो लगभग 36 बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री 2019 में हुआ करती थी। यहाँ से काफ़ी शानदार रिकवरी और बहुत अच्छी खासी ग्रोथ की उम्मीद करी जा रही है। तो दोस्तों ये आप देख रहे हैं रिपोर्ट, और यहाँ पर रिपोर्ट का अगला हिस्सा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि चाइना अभी तक इस सेक्टर में लीडर था, लेकिन यूएस की कुछ रिपोर्ट्स के हिसाब से अब इंडिया, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, कंबोडिया और वियतनाम, ये कुछ देश ऐसे देखने को मिल रहे हैं जो आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा अच्छा काम करके दिखा सकते हैं। और जो यूएस में एक्सपोर्ट होता है, मतलब यूएस जो इंपोर्ट करता है टेक्सटाइल की चीज़ है, वो अब इन देशों से भी और ज़्यादा आपको ज़्यादा होता हुआ देखने को मिलेगा। चाइना से थोड़ी बहुत चीज़ें कम होती हुई आपको नज़र ज़रूर आ रही हैं। तो दोस्तों ये हैं कुछ बातें जो आपको ध्यान रखनी चाहिए। ट्राइडेंट ने भी पिछले कुछ दिनों में जिस तरीके से अपनी ग्रोथ को बढ़ाया है, अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाया है, आप यहाँ पर देखिए Trident Limited has expanded its yarn segment. यहाँ पर आपको क्लियरली देखने को मिल रहा है कि ट्राइडेंट ने अपना यार्न सेगमेंट को और ज़्यादा पहले से बढ़ा दिया है। इनकी प्रोडक्शन तो पहले से नंबर्स में ही पता चल गई थी आपको, बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई देखने को मिली है। तो दोस्तों बात यही है कि बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से अभी तक परफॉर्मेंस दिखाया है ट्राइडेंट ने, और आने वाले दिनों में भी ऐसी परफॉर्मेंस की पूरी पूरी उम्मीद आपको देखने को मिलेगी। फिलहाल बात कर ली जाए अगर टेक्निकल्स की, तो आप यहाँ पर देखिए डेली चार्ट हो या फिर हो वीकली या फिर हो मंथली, सभी तरीके के चार्ट में मूविंग एवरेज, टेक्निकल इंडिकेटर्स और मूविंग एवरेज क्रॉसओवर्स के हिसाब से आपको यहाँ पर पूरी तरीके से वेरी बुलिश फेज में ही देखने को मिल रहा है शेयर। तो यहाँ से आपको क्या पता लग रहा है कि क्लियरली कंपनी बहुत ही ज़्यादा शानदार आपको नज़र आ रही है और आने वाले दिनों में बहुत ही अच्छी ग्रोथ की उम्मीद यहाँ से आप कर सकते हैं इस कंपनी से। कंपनी के पीयर्स की बात कर लीजिए, ट्राइडेंट हो या वेल्सन इंडिया हो, अगर हम कंपेयर करें पिछले पाँच साल का डाटा तो आप देखिए ट्राइडेंट ने कंप्लीटली आउट परफॉर्म किया है वेल्सन और दूसरी जो आपको कंपनी देखने को मिल रही है उन सभी से ट्राइडेंट बहुत ज़्यादा आगे आपको देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आपको ये बात भी पता लगनी चाहिए कि पूरी तरीके से कंपनी बहुत ज़्यादा अच्छी ग्रोथ के पाथ पर देखने को मिल रही है। रिसेंटली जो ट्राइडेंट ने लेटर पब्लिश किया था वहाँ पर उन्होंने बताया कि उनके शेयर होल्डर्स की जो संख्या है वो बारह लाख क्रॉस कर चुकी है। थोड़े दिन पहले ही, लगभग हम कह सकते हैं ज़्यादा नहीं, एक डेढ़ महीने पहले ही ये शेयर होल्डर्स की जो संख्या थी वो सवा आठ लाख के आसपास थी। अब आपको बहुत ही स्पीड से इसमें शेयर होल्डर्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ से आपको एक बात और समझ में आनी चाहिए कि ट्राइडेंट में लोगों का इंटरेस्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, लोग अपनी हिस्सेदारी को भी बहुत ज़्यादा बढ़ा रहे हैं। तो ये एक और ट्रिगर पॉइंट साबित हो सकता है। तो दोस्तों ट्राइडेंट के बारे में जो मैंने आपको बातें बताई, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करूँगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, लेकिन जाने से पहले मैं बताना चाहूँगा, अगर आप मेरे प्राइवेट टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं जिसमें मैं आपको ऑप्शन से डेली बेसिस पर हज़ार से पंद्रह सौ की प्रॉफिट कैसे बुकिंग करनी है ये सिखाता हूँ कम्प्लीटली फ्री में, तो आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए link Jiffy by choice, Zerodha या Upstox, किसी में से तीनों में से जिसमें आप कंफर्टेबल हो उसमें से जाकर अकाउंट खुलवा लीजिए और आप डायरेक्टली मेरे प्राइवेट टेलीग्राम चैनल का पार्ट बन जाएंगे। साथ में अगर आप मेरे दिए गए लिंक से Upstox या फिर Jiffy by Choice में अकाउंट खुलवाते हैं तो आपको मिलेगा छः सौ रुपये का ज्वाइनिंग बोनस इंस्टेंटली।